हेलो एवरीवन, सबसे पहले तो आप लोगों को बधाई। जहां पर सेमीकंडक्टर चिप के लिए हम दूसरे देशों का मुंह ताकते थे, finally made in India semiconductor chip का पहला सैंपल का एक्सपोर्ट शुरू हो चुका है। तो सबसे पहले तो जय हिंद बनता है, क्योंकि ये एक शुरुआत है और ये एक अंजाम अनदर लेवल पे होने वाला है। तो भैया ये किसने किया है, कौन सा शेयर है, किस तरीके से कनेक्टेड है, उसको जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि इससे पहले सेमीकंडक्टर के शेयर को हम कवर कर चुके हैं और उसके डिटेल में हम बिल्कुल नहीं जाएंगे। आप चैनल स्क्रॉल करा करें, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलेगी। स्टॉक मार्केट की किसी भी न्यूज के लिए आप हमारे Telegram से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जो हमारा ये मेन चैनल है Mukul Agrawal, जहां पे 1.57 मिलियन सब्सक्राइबर फॉलो करते हैं, इसका Premium मेंबरशिप का ज्वाइन बटन ज्वाइन कीजिए। 799 का प्लान है, एक प्रोफेशनल ट्रेडर के लिए बहुत जरूरी है। बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारा नॉलेज होना जिससे लर्निंग और अर्निंग बनी रहे। एक बहुत बड़ा परिवार यहाँ पर ज्वाइन है, तो बिल्कुल संकोच मत कीजिए। तो अभी कुछ महीने पहले ही हमने बात की थी कि इंडिया में 3 सेमीकंडक्टर प्लांट को अप्रूवल मिला था, जिसमें से एक प्लांट पे ये कंपनी काम भी कर रही है। वहां पे प्रोडक्शन 2026 में शुरू हो जाएगा और कंपनी ऐसे चिप को मैन्युफैक्चर करेगी जिनका use power management IC, display driver, micro controller और हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर लॉजिक के लिए होगा। तो अभी कंपनी ने अपने बेंगलुरु सेंटर से सेमीकंडक्टर चिप के पहले सैंपल का एक्सपोर्ट जापान, यूएस और यूरोप में किया है। इससे कंपनी को जो फीडबैक आएगा उससे टेस्टिंग और इंप्रूवमेंट हो सकेगा। तो भैया कौन सी कंपनी ने किया है, अगर आप न्यूज़ देखते हो या हमें Telegram पे फॉलो करते हो तो आपको ये बात पक्की पता होगी, और नहीं फॉलो करते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जुड़ जाइए। अगर हम ओवरऑल सेमीकंडक्टर मार्केट पर एक नजर डालें तो जल्दी से आपको पीपीटी दिखा देते हैं। ये 2016 से 2027 की कहानी है, जहां भैया रेवेन्यू किस तरीके से बढ़ रहा है, जिसमें येलो वाला सेंसर का है, ये ग्रे वाला ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स का है, और ये डार्क ब्लैक कह लीजिए, ब्लू कह लीजिए, इंटीग्रेटेड सर्किट है, और जो लाइट ब्लू है वो सेमीकंडक्टर में इस तरीके से है। तो बहुत बेहतरीन ग्रोथ है। तो अब हमारे पास एक ऐसी कंपनी और एक ऐसा सेक्टर है जो आने वाले टाइम में काफी बूस्ट करने वाला है। लेकिन दिक्कत ये है, शेयर का नाम, ये कंपनी अभी लिस्टेड नहीं है। तो हमें क्या चाहिए, एक ऐसा स्टॉक जो लिस्टेड भी हो और हम इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी को ढूंढ सके। तो ऐसी कौन सी कंपनी है जो एज अ प्रॉक्सी हो सकती है सेमीकंडक्टर में, क्योंकि मैंने नाम अभी बताया नहीं है। आप अगर बता पाओ तो बताओ। टाटा की कंपनी है, ये मैं हिंट दे देता हूं, ठीक है। तो अब टाटा की कंपनी जो सेमीकंडक्टर पे काम कर रही है, लिस्ट नहीं है, बट उसका प्रॉक्सी कौन है, राइट।
यही तो जानना है। तो सेमीकंडक्टर प्लांट के अप्रूवल के टाइम भी हमने इस कंपनी के बारे में बात की थी और आज फिर से बात करेंगे क्योंकि इस बार कुछ नए एडिशन आए। तो कंपनी ने हाल में ही दुनिया की one of the biggest semiconductor design और सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म कंपनी के साथ कॉलेब किया है। सबसे पहले ये कॉलेब क्या है और कंपनी इसको कैसे यूज करेगी उसको समझते हैं और उसके बाद फाइनेंशियल और चार्ट पे आएंगे। तो सबसे पहले प्रेस रिलीज दिखा देते हैं, आपको विश्वास तो आना चाहिए, लेकिन उससे पहले अगर finowings चैनल को फाइनेंशियल लर्निंग के लिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्त। सिंपल जाइए स्क्रीनर पर, tata elxsi का नाम डालिए तो नीचे में सारे अनाउंसमेंट होते हैं। अनाउंसमेंट अंडर रेगुलेशन में जब हम क्लिक करते हैं तो ये सारी डिटेल है। वीडियो को रोकिए, आराम से पढ़िए, आप ही के लिए है। तो ये प्रेस रिलीज। तो अब प्रेस रिलीज में पूरे फ्यूचर प्लान है, इसमें जो मेन पॉइंट है उसको मैं अलग से हाईलाइट करता हूं, किसके द्वारा, आपके लिए बनाई गई पीपीटी के द्वारा। अब इसमें क्या है कि भैया tata elxsi कोलैबोरेट कर रहा है आर्म के साथ to accelerate the software defined vehicle journey. अब आर्म होल्डिंग ब्रिटिश सेमीकंडक्टर और सॉफ्टवेयर डिजाइन कंपनी, कंपनी है जिसका मार्केट कैप 8.35 लाख करोड़ का है, ये आईएनआर में बता रहा हूं। अब tata elxsi यूज करेगी आर्म कंपनी जो है उसके प्रोसेसर को in order to help out automotive OEM में। अब वहीं पर Tata Elxsi will use its own software suite, name क्या होगा, एवीएनआर। जो मिल गए तो ये लोग अपने नाम को मिला दिए, high performance next generation vehicle का। तो इस तरीके से कॉलेब हुआ। तो मैंने प्रॉक्सी प्लेयर बोला था, ध्यान से भूलिएगा मत। इस तरीके से ये हो गया tata elxsi. बट किस कंपनी ने सैंपल भेजा है, तो वो भेजने वाली कंपनी है टाटा की टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स, जो अभी लिस्टेड नहीं है। ठीक है, तो ये तो साफ है कि आने वाले टाइम में टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में काफी कुछ करने वाली है। और जब ये आएगा तो सबसे बड़ा फायदा किसको होगा, tata elxsi को, क्योंकि एक ही पेरेंट कंपनी के बेटे हैं दोनों। फिर भी जब तक ऐसा नहीं होता है तो tata elxsi अपने सेमीकंडक्टर पोर्टफोलियो को और मजबूत कर रहा है ऐसे कॉलेब को करके। तो चलिए चार्ट देखते हैं और फिर फंडामेंटल पे आएंगे। तो अगर आप चार्ट देखोगे तो क्या हुआ है, ये जो मेजर सपोर्ट जोन था, डिमांड जोन, ये टूटा है और टूट के अभी एक बॉक्स बना के कंप्लीट साइडवेज जोन में ट्रेडिंग कर रहा है। और ये डे टाइम फ्रेम का चार्ट है, भूलिएगा मत। साथ में ये जो एरिया है जहां से, अ, tata elxsi में एक अच्छी वाली तेजी हुई थी, ये मोटा-मोटा उस सपोर्ट जोन के पास आ रहा है, यानी 6700 के करीब का एक लेवल आ रहा है। उसका सपोर्ट लेवल क्या है वो हम यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं, क्योंकि यही लो हमारे लिए इंपॉर्टेंट आएगा। ये लो है 6992 का, यानी मोटा-मोटा 7000 का लेवल क्रिएट हो रहा है, जो एज अ नेक्स्ट डिमांड जोन के पास आएगा, जो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये लेवल के बाद फिर नेक्स्ट कहानी होगी। बट ये बॉक्स बहुत कुछ कह रहा है जो भैया इसको रडार से बिल्कुल मत हटाइएगा। तो अब यहाँ पर पता है जब स्टॉक कोई गिरता है, लोग इस तरीके से पेनिक होते हैं, अरे मैं फंस गया, मैं डूब गया। इस चीज की लर्निंग के लिए थोड़ा सा हम चलते हैं वीकली चार्ट पे। अब ये है वीकली चार्ट, ध्यान से देखिए, ऊपर गया नीचे आया, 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 ऊपर गया नीचे आया। ये है एक स्टॉक की चाल। यही है एक सबसे बड़ा सच। ये जब ट्रेडर समझ लेगा, जान लेगा, कभी दिक्कत नहीं होगी। और ये सच को जब तक एक्सेप्ट नहीं करेगा वो कभी पैसे नहीं कमा सकता है। ट्रेडर को लगता है मैंने लिया और सौदा सिर्फ ऊपर जाए, नहीं। किसी भी बिग इन्वेस्टर का इंटरव्यू सुन लो, वो हमेशा कहते हैं स्टॉक लेते हो तो दिमाग में रखो 25% भी गिर जाए तो तकलीफ नहीं हो, मेरे में इतना कैपेसिटी है। तो ये था, मैंने प्राइस एक्शन का लेवल आपको बता दिया। अब हम फंडामेंटल पे आते हैं और ज्यादा कुछ पे नहीं, हम पीयर कंपेयर करेंगे। तो पीयर कंपेयर में जब आप देखते हो तो ये है Tata Elxsi, और इसका ओपीएम परसेंटेज देखो और इसका एपीएम देखो, ठीक है। और वहां पे आप देखोगे ओरेकल के बाद सेकंड हाईएस्ट पे है, और अगेन यहाँ पे भी ओरेकल के बाद सेकंड हाईएस्ट पे है। यहाँ पे बहुत बार Tata Elxsi की केपीआईटी से भी कंपेयर किया जाता है, तो वहां पे देखोगे अगर केपीआईटी से भी, तो केपीआईटी से बेहतरीन परफॉर्म कर रहा है। बाकी आईटी इंडस्ट्री की हालत आप जानते हो, ड्यू टू यूरोप, अमेरिका, कहीं ना कहीं फ्लक्चुएशन चल रहा है, बट आने वाले पीरियड में सुधार होगा, हर कंपनी के आप स्टेटमेंट से सुन सकते हो। यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग सी चीज दिखाता हूँ, स्टॉक पी 55.9, इंडस्ट्री पी 34.6 और पीई रेशियो 2.49, यानी दोनों लेवल पर स्टॉक महंगा है, यानी स्टॉक गिर के 5000 भी आ जाए तो टेंशन मत करना, बल्कि खुशी मनाना, पार्टी मनाना। एक अच्छा शेयर अंडर वैल्यू या एट पार वैल्यू पे आने वाला है और वो आपको मौका देगा आने वाले 5 साल के लिए, तब बनता है पैसा। वॉरेन बफेट सर का जो इन्वेस्टमेंट होता है या दिग्गज इन्वेस्टर का जो इन्वेस्टमेंट होता है, वो ऐसे शेयर पर नजर रखते हैं। आप लोग सिर्फ पैनिक क्रिएट करते हो, दिस इज द वे जहां पर हम देखते हैं। तो ये था एक ओवरव्यू कि टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के, के पहले सेमीकंडक्टर चिप के एक्सपोर्ट का, जहां हमने देखा कि आने वाले टाइम में क्या ग्रोथ होने वाला है, अभी क्या अल्टरनेटिव है। तो उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छी लगी होगी, लर्निंग अच्छी लगी होगी, और स्पेशली जो स्टॉक की गिरावट से डरते हैं वहां पर ये वैल्यूएशन को चेक करोगे तो डरना खत्म हो जाएगा। तो बस लाइक कमेंट शेयर कीजिए, प्यार दीजिए। Thank you.